तो देखा आपने इस तस्वीर में कैसे एक पुलिस ऑफिसर एक बार गर्ल के साथ ठुमके लगा रहा है। बहुत शर्म की बात है ना? हाँ, आप लोगों के लिए ये शर्म की बात होगी कि एक पुलिस अफसर एक बार गर्ल के साथ ठुमके लगा रहा है, पर पता है असल में शर्म की बात क्या है? शर्म की बात यह है कि एक लड़की क्यों बार गर्ल बनी। उसे जिस उम्र में पढ़ना लिखना चाहिए उस उम्र में वो एक बार गर्ल बन गई। नमस्कार, स्वागत है आपका जनता जंक्शन में और मैं हूं आपके साथ सृष्टि श्रीवास्तव। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ केस जिसमें बार गर्ल नजर आई और बेशर्म लोग, ध्यान से सुनिएगा, बेशर्म लोग उस बार गर्ल का वीडियो बनाते हुए उसके साथ ठुमके लगाते हुए नजर आए। जहां एक तरफ पूरा बिहार छठ पूजा में लीन था, छठी मैया की पूजा कर रहा था, वहीं दूसरी तरफ वैशाली जिले के सराय धनेश के चंद्रवंशी चौक पर लक्ष्मी पूजा के पंडाल के पास बार गर्ल से अश्लील डांस कराया गया। इस अश्लील डांस को देखने के लिए भारी संख्या में लोग मौजूद थे, जिनमें कोरोना का भी डर नहीं था। डांस को देखने में लोग इतने गुम हो गए थे कि दो गज दूरी नियम का पालन करना भी भूल गए थे। कुछ युवा इस आयोजन का वीडियो बनाते हुए भी नजर आए, जो बाद में वायरल भी हो गया। बिहार भोजपुर में तीन पुलिस अफसर को सस्पेंड कर दिया गया क्योंकि वो एक बार गर्ल के साथ ठुमके लगा रहे थे, जिसका वीडियो भी वायरल हो गया। इसी से मिलता जुलता केस यूपी में भी आया है। एक सब इंस्पेक्टर को सस्पेंड कर दिया गया क्योंकि उस इंस्पेक्टर का वीडियो एक बार गर्ल के साथ यूनिफॉर्म में डांस करते वायरल हो गया, जिसमें वो बार गर्ल पे पैसे भी लुटा रहा था। सब इंस्पेक्टर सुरेंद्र पाल को इसलिए सस्पेंड किया गया क्योंकि वो एक बार गर्ल के साथ ठुमके लगा रहे थे। इसमें शर्म और अफसोस करने वाली बात बिल्कुल है। और पता है बात क्या है कि ये देश बस कहने के लिए मॉडर्न और आगे बढ़ रहा है। आजकल के जमाने में हर चीज को अपडेट करते हैं, पर सोच अभी तक अपडेट नहीं हो पाया है लोगों का। ध्यान इस चीज पर दिया गया कि एक पुलिस अफसर बार गर्ल के साथ ठुमके लगाता है। अगर इस चीज पर ध्यान दिया जाता कि पढ़ने लिखने की उम्र में एक लड़की क्यों बार गर्ल बनी, तो बात कुछ और ही रहती। अब आगे कहानी में थोड़ा सा ट्विस्ट लाते हैं। बिहार में एक शादी के दौरान एक dancer डांस कर रही थी स्टेज पर, तब उस पर गोलीबारी होती है। वो लड़की केवल चौदह साल की थी और उसे जख्मी हालत में वही स्टेज पर छोड़ भी दिया जाता है।
यूपी में एक dancer पर खुलेआम गोली चला दी जाती है क्योंकि वो बस नाचना बंद कर देती है। एक महिला जो कि एक नृत्य मंडली का हिस्सा थी, एक शादी में जब वो नाचने से मना कर देती है तो उस पर एक आदमी के द्वारा गोली चला दी जाती है। कोई खुलेआम गोली चला देता है एक औरत पर, मतलब लोगों में इतनी हिम्मत है। यहाँ पर तीन चीजों पर गौर करना बहुत जरूरी है। सबसे पहला ये कि एक पुलिस अफसर का बार गर्ल के साथ डांस करना एक लड़की का पढ़ने लिखने वाली उम्र में बार गर्ल बन जाने से ज्यादा जरूरी क्यों है। दूसरा, उस इंसान पर क्यों नहीं एक्शन लिया जाता है जो इस चीज को चलाता है, जो बार गर्ल को लाता है, उसको मैनेज करता है, क्योंकि कई बार लड़कियों को अगवा कर इस चीज में ढकेला जाता है। तीसरा, सरकार इसके लिए कोई एक्शन क्यों नहीं लेती है? सस्पेंड तो कर रही है सरकार, पर मामले के तह तक नहीं जा रही है। आगे कुछ उम्मीद नहीं कर सकते हैं क्योंकि लोगों का सोच अभी तक अपडेट नहीं हुआ है। इसी के साथ देखते रहे Janta Junction. हमें Youtube पे सब्सक्राइब करें, Facebook पे लाइक करें और Twitter पे फॉलो करें। और अगर आप चाहते हैं कि हम इसी तरह बेबाक अंदाज में पत्रकारिता करते रहे तो स्क्रीन पर दिख रही डिटेल्स पे डोनेशन दें। धन्यवाद।